गुजरात के कच्छ जिले में किसान केमिकल यानी रासायनिक खेती को छोड़कर अब प्राकृतिक और नई तकनीकों को अपना रहे हैं, जिससे उन्हें काफी ज्यादा फायदा मिल रहा है। इन किसानों के इस प्रयास से कृषि के क्षेत्र में एक नई क्रांति देखने को मिल रही है। कच्छ के भचाऊ में रहने वाले रतीलाल सेठिया एक ऐसे ही किसान हैं, जो पहले मूंगफली, कपास, जीरा और सब्जियों की रासायनिक खेती करते थे, लेकिन जब उन्हें रसायन के हानिकारक प्रभावों के बारे में पता चला तो उन्होंने 2009 में ऑर्गेनिक खेती करनी शुरू की। इसके अंतर्गत उन्होंने सुभाष पालेकर natural farming की पद्धति और बहुफसली प्रणाली को अपनाया, जिसे जंगल मॉडल भी कहा जाता है। इस प्रणाली को अपनाने के बाद उनकी किस्मत ही बदल गई। उन्होंने 2017 में खजूर की ऑर्गेनिक खेती भी शुरू की और आज वो अपनी खेती से लाखों का मुनाफा कमा रहे हैं।
ये जंगल मॉडल पूरा बोला जाता है। अब देख रहे हैं अभी ये खजूर का बाग है 2017 से लगाया, उसके बीच में अमरूद भी है, आम भी लगाया है, केला भी है। तो ये पूरा जंगल मॉडल है। हम इसको फूड फॉरेस्ट्री बोलते हैं, उसको एटीएम भी बोलते हैं कि खजूर तो साल में एक बार आती है। अभी कभी बारिश आ गया, कुछ भी डिस्टर्ब होता है तो किसान रुक जाता है, उसका इनकम लॉस हो जाता है। साल में एक बार आती है तो फिर साल भर पूरा बैठना पड़ता है किसान को। खजूर तो मिलता है एक साल में, नीचे उसका सीजन ख़त्म होने के बाद अपना अमरूद मिलता है, उसके बाद अपना आम का भी मिलता है और केले भी है, पपीते भी है, वेजिटेबल्स है, पूरा हम जगह कवर कर लेते हैं। और पूरा जो natural farming के जो पांच पिलर है हमारे, तो वो हम उसको फॉलो करके पूरा ये डेवलप किया है। और पूरा सालाना भर हमको इसमें पर एकड़ के हिसाब से अभी 12 से 15 लाख पर इनकम हमको हो रहा है।
अगर हम लोग ये सिस्टम नहीं करते तो क्या होता था, हमारा जो क्रॉप होता था वो हम मार्केट में बेचते, वो होलसेल वाले रिटेल को बेचते, रिटेल वाले के पास से हमारे ही कस्टमर खरीदने जाते और उसके अंदर जो वैल्यू एडिंग हो जाता है ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ हमको भी अच्छा दाम मिलता है और ख़ास करके जो हमारे क्लाइंट है उसको सही दाम में सही प्रोडक्ट और डायरेक्ट फार्म टू फिंगर, ऐसा हमारा कॉन्सेप्ट है कि फार्म से सीधा फिंगर मतलब अपना उंगली तक, वो कॉन्सेप्ट से हम लोग काम करते हैं।
जब इतनी गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, एक ड्रिप इरिगेशन में सपोर्ट कर रही है कि ड्रिप इरिगेशन में 75% सब्सिडी, Dragon Fruit आप कमलम फल लगाओ तो उसमें तीन लाख से साढ़े तीन लाख रुपया पर हेक्टर पे, पे सब्सिडी मिल रही है। फलों में जब फल इसका आ गया और बॉक्स में जब पैकिंग करके ये मंडी में भेजा तो बॉक्स के लिए भी गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है। गवर्नमेंट जैसे अपन बोले किसान को खंबे से खंबा मिला के खड़ी है।
Farmers इतना थोड़ा अपने अपने को अपग्रेड करने के लिए अलग अलग रिसर्च इंस्टीट्यूट में जाते हैं, वहाँ से खेती सीखते हैं, नई टेक्नोलॉजी के बारे में जानते हैं, एडप्ट करते हैं। कुछ Farmers यहाँ ऐसे भी मिलेंगे कि जो एब्रोड यानी कि कोई लोग इजराइल और दूसरे कंट्री में जाके वहाँ की खेती सीख के यहाँ का फ़ार्मिंग भी इन्होंने इम्प्रूव किया है। और ये सब चीज़ों को मिला के इनका एक्सट्रैक्ट निकाला जाए तो technology adoption, large scale farming, geographical diversity, ये सब चीज़ें होने से यहाँ का हॉर्टिकल्चर काफ़ी अच्छा बूम कर रहा है।
Bureau report, India public Khabar. इसी के साथ इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएँ ताकि चैनल से जुड़ी किसी भी लेटेस्ट अपडेट से आप कहीं चूक ना जाएँ।